encoding करने क्यों ज़रूरी है, क्यों आप डेटा के कैटेगोरिकल वेरिएबल्स को इनकोड करते हैं, यानी कि फीचर्स को अगर वो कैटेगोरिकल या ऑर्डिनल कैटेगोरिकल हैं, क्यों आपको इनकोड करना ज़रूरी है, उसकी कुछ खसूसियात हैं। कभी कभार एल्गोरिथम्स जो हैं, बल्कि ज़्यादातर एल्गोरिथम इस चीज़ को पसंद करते हैं कि आप न्यूमेरिक डेटा दें बजाय इसके कैटेगोरिकल उठा के दें, ठीक है। सो आप कैटेगोरिकल को for the sake of algorithm numeric में कन्वर्ट करते हैं और फिर आगे यूज़ करते हैं, ठीक है। सो एक तो एल्गोरिथम चाहिए होता है, सेकेंडली कंप्यूटर जो है वो नंबर्स को ज़्यादा तरजीह देता है एज़ कंपेयर टू टेक्स्ट। तीसरी चीज़ ये है कि टेक्स्ट जब आप लिखते हैं वो इतना बड़ा नाम होता है, लेकिन वो एक सिंपल नंबर्स के साथ आप डील कर सकते हैं। यानी कि मैं अगर अम्मार लिखूं A A M M A R, छः हिंसे बनते हैं, अल्फ़ाबेट्स बनते हैं, उसकी बजाय अगर मैं सिर्फ वन लिख दूं तो उससे काम चल जाएगा। सो कंप्यूटेशन भी रिड्यूस होगी, न्यूमेरिक के जो कंप्यूटेशन है वो फास्ट होती है, दूसरा कंप्यूटेशनल एक्सपेंसेस आपके कम हो गए। सेकेंडली जब आप एक टेक्स्ट को डील करते हैं उसका जो है वो पावर ज़्यादा लगती है और उसका डेटा पॉइंट्स ज़्यादा होते हैं या उसकी मेमोरी ज़्यादा होती है, लेकिन दूसरी साइड पे नंबर्स जो हैं वो ईजिली कंप्यूट हो जाते हैं। अब इसके अलावा भी कुछ वजूहात हैं और ये वजूहात कैसे मैटर करती हैं मैं स्क्रीन पर आपको दिखाता हूँ। हमारे पास हमने encoding क्यों करनी है, डेटा को इनकोड क्यों करना है। सबसे पहला जो हमारे पास टास्क है that is called as algorithm compatibility. Algorithm compatibility. आपके एल्गोरिथम के साथ ज़्यादातर मोस्टली machine learning एल्गोरिथम्स के अंदर न्यूमेरिक डेटा जो है उसको प्रेफर किया जाता है, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि हम कैटेगोरिकल को न्यूमेरिक में कन्वर्ट करते हैं, राइट। न्यूमेरिक में इंटीजर्स भी हो सकते हैं, फ्लोट भी हो सकता है, but we are talking about integers at the moment, right. अब डेटा जब हम उन्हें देते हैं तो वो नंबर्स के साथ डील करते हैं, तो वो हंसी खुशी इस पूरे प्रोसेस को डील कर लेते हैं। So first thing is algorithm compatibility. वो न्यूमेरिक डेटा पे काम करेंगे, अदरवाइज आपको न्यूमेरिक डेटा ना हुआ तो एल्गोरिथम आपको कहेंगे भाई एरर्स हैं क्योंकि आपने डेटा मुझे टेक्स्ट वाला दे दिया और मुझे किसी ने सिखाया नहीं है इस डेटा पे काम करना। Number two, efficiency and performance. Efficiency and performance. आप क्या करते हैं जब आप न्यूमेरिक डेटा देते हैं ना, वो फास्टर कंप्यूटेशन होती है उसकी, फास्टर कंप्यूटेशन। सेकेंडली <coughs> स्टोरेज जो है वो आपका डेटा एफिशिएंटली होता है। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। अगर मैंने नाम का डेटा स्टोर करना है, मैं से फॉर एग्जांपल यहाँ पे प्रोडक्ट लिखता हूँ और ये एक मेरा कॉलम है प्रोडक्ट का, ठीक है।
प्रोडक्ट है जी मेरी hand bag, hand bag, right. Hand bag में एक दो तीन चार पाँच छः सात अल्फ़ाबेट्स आते हैं, सेवन अल्फ़ाबेट्स आते हैं, ठीक है। और सेवन अल्फ़ाबेट्स को अगर मैं वन बाय वन लिखना चाहूँ, it, these are coming like one two three four five six seven like this, ठीक है। अब ये सात दफ़ा मैंने कोई भी अल्फ़ाबेट का मतलब ये है कि हर अल्फ़ाबेट का अपना बाइनरी कोड है, यानी कि जब ये अल्फ़ाबेट्स आप टाइप करते हैं, एच लिखते हैं, तो इसका कोई अपना बाइनरी कोड है, ठीक है। ए का अपना बाइनरी कोड है, एन का अपना है, डी का अपना है, बी का अपना है, ए का अपना है, जे, जी का अपना है। सो ये सभी के डिफरेंट बाइनरी कोड्स हैं। से फॉर एग्जांपल अगर आप एच लिखते हैं, मैं सिर्फ एक एग्जांपल दे रहा हूँ, तो उसका कोड रन हो रहा हो zero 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 one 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 zero one zero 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 one zero zero something like this. और फिर अगर ए लिख रहे हैं तो इसका कोड कुछ इस तरीके से रन हो रहा हो। I am just giving an example, मैं एग्जैक्टली नहीं आपको बता रहा कि कौन से बाइनरी कोड किस अल्फ़ाबेट्स के हैं, दैट्स नॉट आवर टॉपिक। जो पीछे थ्योरी है वो आपको बतानी। ये भी मैंने दो के लिखे हैं कोड, ठीक है। अब इसके अलावा जब मैं सेवन्स के लिखूंगा तो ये तकरीबन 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 अगर आप अंदाज़ा लगाएं तो मोर और लेस वन हंड्रेड के करीब बाइनरी कोड्स आ जाते हैं, राइट। अब दूसरी बात सुनिएगा, प्रोडक्ट हमारे पास है हैंड बैग, सात इसमें अल्फ़ाबेट्स हैं, ठीक है। सात अल्फ़ाबेट को प्रिंट करने के लिए और यूज़ करने के लिए कंप्यूटेशनली जब आप एल्गोरिथम के ऊपर काम करते हैं तो इतने ज़्यादा बाइनरी कोड्स दरकार होते हैं। बजाय हैंड बैग को लिखने के अगर मैं सिंपली वन लिख दूं, इससे काम चल जाएगा। एक, एक तो ये एक अल्फ़ाबेट, एक, एक डिजिट है, सेकेंडली ये वही डिजिट है तो यहाँ पे बाइनरी कोड में यूज़ हो रहा है। और यूजुअली वन का जो डिजिट होता है, जो बाइनरी कोड होता है, that is smaller than an alphabet. इसी तरीके से अगर हैंड बैग के अलावा कोई दूसरी चीज़ है, बाइनरी कोडिंग है, फॉर एग्जांपल मेरे पास शू है, ठीक है, या शू, हाँ शू लिख देते हैं, तो ये मेरे पास चार लाइनें हैं, इसकी बजाय अगर मैं ज़ीरो लिख दूँ दैट्स इनफ। सो हमारे पास एक तो स्टोरेज कम होगी, यानी कि यहाँ पे स्टोर करने के लिए कम टाइम लगा, ठीक है। दूसरा, जितनी स्टोरेज कम होगी उतनी कंप्यूटेशन आपकी कम लगेगी, लेस कंप्यूटेशन, ठीक है। यानी कि हर एक कॉलम को रीड करने के लिए जितना टाइम दरकार है ना, वो बहुत कम हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे सात ये हैं अल्फ़ाबेट्स, मैं अल्फ़ाबेट्स की बात करता हूँ, मैं बाइनरी कोड्स में नहीं जा रहा। सात अल्फ़ाबेट्स हैं और आपके पास टोटल वैल्यूज़ हैं वो तकरीबन दस हज़ार के करीब हैं, सात की आपके डेटा में। तो ये कितना हो गया जनाब, सत्तर हज़ार। सत्तर हज़ार रोज़ को कंप्यूट करना है आपने तो आपका टाइम ज़्यादा लगेगा। ऑन दी अदर साइड अगर आप देखें तो आपके पास एक लिखा हुआ है और ये दस हज़ार दफ़ा लिखा हुआ है, ठीक है, यानी कि एक डिजिट है, इसको लगेगा दस हज़ार। तो आप देखें आपका यहीं पे अगर कंप्यूटेशन करें तो आपका टाइम सात गुना कम लगेगा एज़ कंपेयर टू दिस। तो सात गुना टाइम अगर एक अल्फ़ाबेट पे एक, सॉरी, एक कैटेगोरिकल वेरिएबल पे कम लग रहा है, इसका मतलब ये हुआ कि आपके अगर मल्टीपल कैटेगोरिकल वेरिएबल हैं तो आपका ये जो टाइम है ये तकरीबन थर्टी टू फिफ्टी एक्स यानी कि तीस से पचास गुना कम हो जाएगा, कम और लेस, ठीक है। इसका क्या फ़ायदा है, जब आपका टाइम कम लगेगा कंप्यूटेशन में, इसका मतलब आप जल्दी अपना एल्गोरिथम ट्रेन कर पाएंगे और जल्दी आपके एल्गोरिथम के रिजल्ट्स आपके पास आएंगे एफिशिएंटली और कंप्यूटेशन भी आसान हो जाएगी। सो दो रीजंस होगी जनाब हमारे पास, एक तो आपका जो एल्गोरिथम है उसकी compatibility, second efficiency and performance. Number three is, number three is feature representation. Feature representation, इसकी मिसाल मैं ऐसे देता हूँ। अक्सर औकात आपके जो फीचर्स हैं ना, या डेटा का कॉलम है, मैं बेसिकली डेटा की बात कर रहा हूँ, उसके अंदर जब आप शू लिखते हैं, उर्दू में इसे बोला जाता है जूता, ठीक है, इसको आप स्नीकर भी कह सकते हैं, स्नीकर्स, इसको आप हील्स भी बोल सकते हैं, और इसके कई नाम होंगे काफ़ी ज़ुबानों के अंदर, और जर्मन के अंदर आप इसे शो भी बोल सकते हैं, ठीक है। So there are many names of the same thing. जब आप इसको किसी एक नंबर से डिनोट कर देते हैं कि शू का मतलब है वन, that means हमने एक बहुत बड़ी बाइसनेस ख़त्म कर दी कि बजाय इसके कि हम इसी चीज़ को इंग्लिश में लिखें, उर्दू में लिखें, पंजाबी में लिखें या किसी भी और लैंग्वेज में लिखें, हमने नंबर लिख दिया जो एक यूनिवर्सल लैंग्वेज है। तो जब एक आएगा, आपकी जो भी ज़ुबान है भाई, आप उससे वो वाला अंदाज़ा लगा लो। शू लिखना है शू लिख दो, जूता लिखना है जूता लिख दो, जो भी आपका दिल करता है वो आप लिख लो, लेकिन हमारा एल्गोरिथम बताता है कि ये वन है, ठीक है। सो इसी तरीके से आपके पास अगर डिफरेंट किस्म की प्रोडक्ट्स हैं, आप उनको जब नंबर्स असाइन करते हैं ना, तो वो यूनिवर्सल लैंग्वेज में चला जाता है। से फॉर एग्जांपल ट्रू टू जो है वो आपकी पेंट का है, या आपके पेंट को ही ट्राउज़र भी बोलते हैं, ठीक है, और शलवार भी बोला जाता है अक्सर औकात ट्राउज़र को। अगर आप देखें इसकी इंग्लिश तो डिफरेंट होगी, बट दिस इज़ ट्राउज़र नुमा चीज़। सो हम डिफरेंट लैंग्वेजेस का बैरियर और बाइसनेस रिमूव कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। So that's another thing. And then there are many other issues जिनकी वजह से आपका जो एल्गोरिथम है वो काम नहीं करता और आपको डेटा को इनकोड करना पड़ता है, ठीक है। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा कि किस तरीके से और क्यों हम डेटा को इनकोड करते हैं ताकि हमारे पास अच्छे से वैल्यूएबल्स आ जाए। अच्छा, अब इसके अलावा हमारे पास चौथा एक और, अ, जो है, अम, रीज़न है, चौथी रीज़न हो रहा है <clears throat> सपोर्ट अनसीन कैटेगरीज।
यानी कि ऐसी कैटेगरीज जिन पे आपका ध्यान ही नहीं जाता उनको भी ये एक जब नंबर असाइन कर देता है ना तो आप मजबूर हो जाते हैं कि ये कौन सी कैटेगरी है, ठीक है। से फॉर एग्जांपल सबसे ऊपर आपके चश्मे थे, ये हो गया आपका शूज़, ये हो गया आपकी पैंट, ये हो गया आपकी शर्ट, यहाँ तक लवाजमात पूरे हो गए, ठीक है। अब ये जो फोर्थ नंबर पे है, हो सकता है ये कलर ऑफ सॉक्स हो, समथिंग लाइक दैट। सो इसकी जो अनसीन कैटेगरी थी ना, अगर आप वैसे देखते तो शायद इसको इतनी, अ, सपोर्ट ना देते, बट नाउ यू नो कि ये एक नंबर है तो आप चाहे ना, अ, जाने ना अनजाने में भी उसको ज़रूर चेक करेंगे। सो अनसीन कैटेगरी जो ट्रेनिंग डेटा के दौरान आप नहीं देख पा रहे थे, but now you can actually see that. Obviously memory usage कम हो जाता है, वो भी आप इसमें लिख सकते हैं कि मेमोरी यूजेज जो आपके डेटा का है वो भी आपका कम हो जाएगा। And then there are and there is another thing कि आप क्या करते हैं, अगर आपके पास कैटेगरीज बहुत ज़्यादा हैं, यानी कि मोर देन ट्वेंटी हैं, तो आप कोई स्पेसिफिक फॉर्मूले के थ्रू, यानी कि वन हॉट encoding के थ्रू आप सभी को इक्वल वेटेज की बेस पे भी डील कर लेते हैं, which we are going to learn soon. So हमारे पास कुछ इंपॉर्टेंट वैल्यूज़ हैं यहाँ पे, वो क्या हैं कि हम encoding इसलिए करते हैं, एक तो एल्गोरिथम्स को ज़रूरी चाहिए होती है जी numbers, secondly efficiency and performance, third one is feature representation, number four support unseen categories, number five less memory usage, number six one hot encoding और other type of encoding are very crucial for your data handling, and then आपका फ्लेक्सिबिलिटी इसमें आ जाती है, and then facilitate data visualization. आपका डेटा विजुअलाइजेशन होना बहुत आसान हो जाता है, आपकी डेटा प्रोसेसिंग के अंदर कंसिस्टेंसी आ जाती है। इसके अलावा आपको क्या लगता है कि encoding करने के कौन से बेनिफिट्स हैं? Please write down in the chat, और हम एक दूसरे को अब बताते हैं चैट के अंदर विद इन दीज टू मिनट्स कि encoding हम क्यों करते हैं। रीज़न ये है कि जब आप ये सारी चीज़ें यहाँ पे लिखते हैं ना चैट के अंदर, इससे आपको भी अंदाज़ा होता है और आप दूसरों के रिस्पॉन्सेज भी पढ़ते हैं। आप गूगल करके देख सकते हैं why do we need to do this feature encoding या कॉलम encoding, और हमें ये करने का क्या क्या फ़ायदा है। सो ये दो मिनट हम इस चीज़ के लिए ऑब्जर्व करते हैं। लेट्स सी आपके रिस्पॉन्सेज कैसे आते हैं। रिस्पॉन्सेज मैं साथ साथ बताता हूँ। डेटा हल्का हो जाता है, एक बंदे ने ये लिखा है, अच्छा रिस्पॉन्स है, डेटा हल्का फुल्का हो जाता है, कंप्यूटेशन ईजी आ जाती है, फास्ट रिस्पॉन्स आ जाता है, दैट्स गुड। मैं साथ साथ चाय पीऊँगा और आप लोग एंजॉय करेंगे।
तो आप लोगों ने लोगों के रिस्पॉन्स देखे होंगे and let's move to our next lecture, जिसके अंदर हम देखेंगे कि feature encoding असल में होती कैसे प्रैक्टिकली इन python.